जनपद मैनपुरी में भी शिक्षा संघ ने आज तीसरे चरण में भी पैदल मार्च निकाला, जिसके बाद कलेक्ट्रेट परिसर में गिरफ्तारी के लिए पहुंचकर करीब 450 अध्यापकों ने गिरफ्तारी देकर अपने आंदोलन को सफल बनाने की बात की। वहीं शिक्षक संघ ने जेल भरो आंदोलन में आए शिक्षकों का कहना था कि हमारी पुरानी पेंशन बहाली को लेकर उन्होंने कलेक्ट्रेट में अपनी गिरफ्तारी दी है और गिरफ्तारी देते हुए कहा है कि अगर सरकार ने हमारी पुरानी पेंशन योजना लागू नहीं की तो हम लोग चुनाव का बहिष्कार करेंगे। अगर सरकार ने उनकी बात की सुनवाई नहीं की तो वे लोग सड़कों पर उतरकर इसका विरोध करेंगे। साथ ही लखनऊ ही नहीं दिल्ली तक भी जाएंगे और उसके बाद भी सरकार ने नहीं सुना तो आज हम लोग 18 फरवरी को लखनऊ में जेल भरो आंदोलन करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। उन्होंने पुरानी पेंशन और अब की पेंशन में अंतर बताते हुए कहा कि हमें शेयर बाजार वाली इनकम नहीं, पेंशन की गारंटी चाहिए। यदि सरकार ने हमारी मांगे पूरी नहीं की तो हम किसी भी हद तक कुछ भी करने पर मजबूर हो जाएंगे। विद्यालयों में ताला लगवा देंगे। शिक्षक संघ के समस्त सदस्यों ने इस संबंध में ज्ञापन सौंपा।